तो चलो दोस्तों थोड़े और ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चंस करते हैं। तो ये क्वेश्चन कह रहा है from the following figure find y, ठीक है। यहाँ पे एक राइट एंगल ट्रायंगल दिया हुआ, इस ट्रायंगल के दो साइड पता है और तीसरा साइड निकालना है। तो एक सिंपल फर्स्ट पार्ट जो है वो पाइथागोरस लगा के आ ही जाएगा। So let us apply the Pythagoras theorem. So यहाँ पे, अ, जो पाइथागोरस थ्योरम लगेगा, so that will be as, uh, uh, hypotenuse is, uh, 2, right? So it will be 2 square is equals to 1 square plus y square, ठीक है। ये हमारा फर्स्ट पार्ट चल रहा है और 2 का स्क्वायर 4 हो जाएगा, 1 प्लस वाई स्क्वायर, और यहाँ से दोस्तों वाई स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी। सो वाई स्क्वायर की वैल्यू हो जाएगी 4 माइनस 1 3, तो y की वैल्यू आ जाएगी रूट थ्री। तो चलो दोस्तों y की वैल्यू मिल गई रूट थ्री, ठीक है, बहुत बढ़िया। सो I can say कि यहाँ पे ये जो y का वैल्यू है ये हमारा रूट थ्री आ गया। अब बोलता है साइन एक्स निकालो, चलो ये तो रूट थ्री हो गया, राइट। अभी साइन एक्स निकालो, एक्स निकालना है, साइन एक्स निकालना है, सॉरी। सो साइन एक्स होता है, सबको पता है साइन एक्स होता है opposite upon hypotenuse, right. So x का ऑपोजिट, एक्स साइन एक्स निकालना है ना, तो एक्स का ऑपोजिट है रूट थ्री और हाइपोटेनस है टू। सो ये हो जाएगा root three upon two, sine x हो गया। अब हमें ये निकालना है sec x minus tan x, sec x plus tan x, ठीक है। ये हमारा सेकेंड पार्ट हो गया, ठीक है। और थर्ड पार्ट कर लेते हैं, ठीक है। सो सेक एक्स, सेक एक्स क्या होता है? सेक एक्स होता है, सेक एक्स क्या होता है? हमें सेक एक्स और टेन एक्स चाहिए ना, तो चलो पहले सेक एक्स निकाल लेते हैं। सेक एक्स होगा हाइपोटेनियस अपॉन एडजेसेंट, हाइपोटेनियस है 2, एडजेसेंट है 1, मतलब 2 आया। और उसी साथ टेन एक्स भी निकाल लेते हैं। टेन एक्स होगा एक्स का ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट, टेन होता है ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट, ऑपोजिट है रूट थ्री और एडजेसेंट साइड है 1, ये तो हाइपोटेनियस है ना, तो रूट थ्री अपॉन वन मतलब ये रूट थ्री आएगा। ओके, तो चलो दैट्स इट, मेरे ख्याल से रूट थ्री आ गया। अब हम लोग को निकालना है sec x minus tan x and sec x plus tan x. तो सेक एक्स की वैल्यू है two, two minus root three into two plus root three, है कि नहीं। सेक एक्स की जगह पे 2 आया, टेन एक्स की जगह पे रूट थ्री आया, तो two minus root three and two plus root three, ये हो जाएगा two square minus root three square which is four minus three and the answer is 1, right. So quite a simple sum. Let's move for the next sum, ठीक है। नेक्स्ट सम करते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि using the given figure find sine x cos y and all this. Again same thing जो हमने पिछले, अ, वीडियो में पढ़ा था वही चीज पढ़ रहे हैं वापस। सो साइन एक्स डिग्री, ठीक है, साइन एक्स देखो यहाँ पे पहले बताओ कितने राइट एंगल ट्रायंगल नजर आ रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको एक बड़ा सा राइट एंगल ट्रायंगल नजर आएगा, एक बड़ा सा राइट एंगल ट्रायंगल नजर आएगा और एक ये छोटा वाला राइट एंगल ट्रायंगल नजर आएगा। तो यहाँ पे आपके पास दोस्तों दो राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है। दोनों के अगर चाहो तो मैं नाम रख सकता हूँ। सो यहाँ पे इसका नाम रख देता हूँ ए, इसका नाम रख देता हूँ बी और ये सी, और ये डी, ठीक है। तो आपको एक बड़ा सा राइट एंगल ट्रायंगल नजर आ रहा है ए बी सी, ये भी एक राइट एंगल ट्रायंगल है, और एक ए बी डी नाम का राइट एंगल ट्रायंगल है। तो यहाँ पे हमारे पास दो राइट एंगल ट्रायंगल है, और आपको तो पता ही है साइन एक्स कॉस वाई ये सब राइट एंगल ट्रायंगल के रिलेटेड ही है, ठीक है। तो चलो साइन एक्स डिग्री निकालते हैं। साइन एक्स निकालना है तो साइन एक्स होगा ऑपोजिट अपॉन हाइपोटेनस। तो एक्स के सामने कौन है, 8, और हाइपोटेनस कौन है, 17। तो फर्स्ट पार्ट तो आ ही गया, इसका आंसर है एट अपॉन सेवनटीन। बहुत ईजी। चलो साइन एक्स आ गया, और क्या निकालना है, कॉस वाई निकालना है, कॉस वाई निकालना है, ठीक है। अब ये राइट एंगल ट्रायंगल में कॉस वाई क्या होता है, एडजेसेंट, एडजेसेंट कॉस होता है एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनस। तो वाई का एडजेसेंट तो 6 है, और लेकिन वाई, वाई वाले ट्रायंगल में हाइपोटेनस तो ये है, ये हाइपोटेनस है और ये पता नहीं है, ठीक है। तो पहले हमें यहाँ पे पाइथागोरस लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो इसीलिए जब भी कोई सम चालू करते हो पहले आप देखा करो आपके सारे राइट एंगल ट्रायंगल्स के आप लोगों को साइड्स पता होने चाहिए। तो पहले मैं अभी छोटे वाले पे पाइथागोरस लगा देता हूँ। तो मैं, मैं बोलूँगा, अ, पहला स्टेप तो मेरा ये सम का यही रहेगा, ठीक है। मेरे सम का पहला पार्ट तो यही रहेगा कि दोनों राइट एंगल ट्रायंगल के, दोनों, दोनों राइट एंगल ट्रायंगल के तीनों साइड्स पता होना चाहिए, और नहीं पता है तो पाइथागोरस लगा के निकाल लो। चलो यहाँ पे देखो, मेरे को दो साइड पता है और तीसरा साइड निकालना है, तो लगा देते हैं। सो आई से इन, सो आई से इन राइट एंगल ट्रायंगल, क्या नाम है, ए बी डी। तो right angle triangle A B D में पाइथागोरस लगा दो, तो आएगा A D square is equals to A D square is equals to A B square plus B D square, ठीक है। सो ए डी स्क्वायर, मुझे ए डी तो निकालना है, ए डी हमारा हाइपोटेनस है, ए बी दिया हुआ है एट, एट का स्क्वायर होता है 64 और ये 36 होता है, तो ए डी स्क्वायर आ गया आपको 100, तो यहाँ से आपको ए डी आ गया 10, ठीक है। सो आपके पास ए डी आ गया 10। सो दोस्तों ये आपका 10 है, ओके। अब बड़े वाले ट्रायंगल पे भी आ जाओ। बड़े वाले ट्रायंगल में भी ए बी सी में आपको ए बी पता है 8, ए सी पता है 17, लेकिन ये पूरा बी सी नहीं पता है। चलो निकाल लेते हैं। तो बड़े ट्रायंगल में भी पाइथागोरस लगा दो। So in right angle triangle A B C by Pythagoras theorem I can say A C square is equals to A B square plus B C square. तो ये 17 दिया है, 17 का स्क्वायर होता है, 17 का स्क्वायर होगा 289 और ए बी का स्क्वायर होगा 8 का स्क्वायर 64 और बी सी हमें निकालना है, तो बी सी स्क्वायर आ जाएगा 225, मतलब बी सी आ जाएगा दोस्तों 15। तो दोस्तों हमने साइड्स निकाल ली, ये देखो आपको ये पता चल गया कि ये आपकी ए डी जो है, ए डी आपकी 10 है, और आपको ये पता चल गया कि ये पूरा बी सी जो है वो आपका 15 है, ठीक है। तो ये आपको पता चल गई। तो अभी आपको जो चाहिए वो सब निकाल सकते हो। अभी हम एक्चुअली में सम चालू करेंगे। पहला दो स्टेप यही था कि पाइथागोरस लगा दो, एक बार दोनों ट्रायंगल में पाइथागोरस लग गया, अब सारे साइड्स पता है अब हम इजीली जो चाहिए वो निकाल सकते हैं। पहला पार्ट क्या चाहिए? पहला पार्ट चाहिए साइन एक्स, ठीक है। साइन एक्स चाहिए, साइन होता है, साइन एक्स होता है ऑपोजिट अपॉन, या साइन ऑफ एनी एंगल होता है ऑपोजिट साइड अपॉन हाइपोटेनस। तो एक्स डिग्री का ऑपोजिट साइड कौन सा है? ये टेन मत लेना, अरे ये तो राइट एंगल ट्रायंगल थोड़ी है, राइट एंगल ट्रायंगल तो बड़ा है, बड़ा वाला, ठीक है। तो बड़े ट्रायंगल में एक्स, अ, जो एंगल है उसके सामने कौन सी साइड है? बड़े ट्रायंगल की ए बी साइड है एट, और हाइपोटेनस है सेवनटीन। तो आप कह सकते हो कि ये होगा A D upon, sorry A B, A B upon A C, A B है एट अपॉन सेवनटीन। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट है कॉस वाई। तो कॉस वाई जो होगा, वाई डिग्री का कॉस वाई होगा एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनस, तो वाई का एडजेसेंट कौन है? बी डी, और हाइपोटेनस है ए डी। तो मैं कहूँगा it is B D upon A D, मतलब सिक्स अपॉन टेन, मतलब थ्री अपॉन फाइव, ठीक है। Now the third part is three tan x minus two sine y, तो वो थर्ड पार्ट भी बहुत इजीली निकाल सकते हैं। चलो थर्ड पार्ट निकालते हैं। तो चलो थ्री सेम टेन एक्स क्या होगा, डायग्राम में देख के बताओ टेन एक्स क्या होगा। टेन एक्स होगा ऑपोजिट, मतलब eight upon base upon, uh, adjacent, so eight upon fifteen, so होगा टेन एक्स होगा एट अपॉन फिफ्टीन, ठीक है, माइनस टू। साइन वाई क्या होगा, साइन वाई, वाई वाला, वाई वाला ट्रायंगल दिख रहा है ये, इसका sine y opposite upon hypotenuse मतलब एट अपॉन टेन होगा, ठीक है। So eight upon ten plus four, cos y क्या होगा, कॉस वाई, कॉस वाई तो हमने अभी भी निकाला था, कॉस वाई थ्री अपॉन फाइव पहले से निकाला था, तो वो डाल देते हैं थ्री अपॉन फाइव। चलो यहाँ पे थ्री वन जा थ्री फाइव जा, तो ये हो गया एट अपॉन फाइव माइनस ये टू वन जा टू फाइव जा, ये हो गया एट अपॉन फाइव, और यहाँ पे आ जाएगा ट्वेल्व अपॉन फाइव। तो देखा जाए तो ये कैंसिल हो रहा है और आंसर आ रहा है ट्वेल्व अपॉन फाइव, ठीक है दोस्तों। बस आपको sine x cos x tan x ये सब क्या होता है आपको ये पता होना चाहिए। आपको सबको पता है साइन होता है opposite upon hypotenuse, opposite side upon hypotenuse side, ठीक है। कॉस होता है adjacent side upon hypotenuse side, और टेन होता है ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट। बस इतना याद है तो काम हो जाएगा आप लोग का, ठीक है। चलो will start with the next sum. अ, इस क्वेश्चन, ये काफी, काफी बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों, ये काफी बढ़िया क्वेश्चन है। तो यहाँ पे in the diagram given below triangle ABC is a right angle triangle. आपको एक राइट एंगल ट्रायंगल दिख रहा है ए बी सी बड़ा सा, ठीक है। एंड यहाँ से बी से परपेंडिकुलर गया है, बी से परपेंडिकुलर गया है, और, अ, बी डी नाम है, बी डी नाम का परपेंडिकुलर गया है ए सी पे। Find cos of angle, cos किसका निकालना है, कॉस निकालना है डी बी सी का, ठीक है। पहले बताओ डी बी सी एंगल कौन सी है, ये देखो दोस्तों डी बी सी एंगल जो है ये डी बी सी एंगल है, ये वाली, ठीक है। मुझे इस एंगल का कॉस निकालना है दोस्तों, I need to find cos of this triangle, cos of this angle, ठीक है। सो, मुझे ऑब्वियसली ये एंगल कौन से ट्रायंगल की है, ये एंगल दोस्तों, ये वाली एंगल जो है वो इस राइट एंगल ट्रायंगल की है, तो आपको ना ये राइट एंगल ट्रायंगल पे फोकस करना है। सो एवरीबडी, आपको ये बी डी परपेंडिकुलर है, आपको पता है ये राइट, राइट एंगल ट्रायंगल है, तो यहाँ पे बस कॉस लगाना है, ठीक है, इतना ही काम करना है। अब इस, इसका कॉस क्या होगा? इसका कॉस ये होगा, पहले तो ये राइट एंगल ट्रायंगल है, राइट एंगल ट्रायंगल में ये 90 डिग्री है, 90 डिग्री के सामने वाली साइड हाइपोटेनियस होती है, तो ये हाइपोटेनियस हुआ। तो कॉस होता है, मुझे कॉस निकालना है, ये कॉस, कॉस जो होता है वो होता है एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनियस। तो इसका एडजेसेंट ये बीडी मुझे पता ही नहीं है, इसलिए मैंने कहा ये बढ़िया सम है। मुझे इसका जो एडजेसेंट है बीडी वो मुझे पता ही नहीं है, क्योंकि कॉस निकालना है, कॉस मतलब एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनस। हाइपोटेनस मुझे पता है कि फाइव है, लेकिन इसी एंगल का एडजेसेंट क्या है, इस एंगल का एडजेसेंट साइड जो है वो बीडी है और उसकी लेंथ नहीं पता है, ठीक है। और ऐसा कुछ क्वेश्चन में दिया भी नहीं है कि बीडी निकल जाए, कोई भी नई चीज दी हुई है, बस इतना बोला ये 5 है, ये 12 है और that's it, ठीक है। बढ़िया, निकाल लेते हैं, करते हैं, कैसे करेंगे ध्यान देना। इस सम के पहले तो सबसे बढ़िया, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि आपको एक राइट एंगल ट्रायंगल दिख रहा है, ठीक है। ये राइट एंगल ट्रायंगल में दोस्तों, राइट एंगल ट्रायंगल में आपको हाइपोटेनियस, राइट एंगल ट्रायंगल में दोस्तों, इस राइट एंगल ट्रायंगल में एक साइड 5 है, एक साइड 12 है, तो पाइथागोरस थ्योरम लगा के हम एसी निकाल लेते हैं। काम आएगा कि नहीं पता नहीं, बट मैंने कहा था राइट एंगल ट्रायंगल के तीनों साइड पता होंगे तो चालू कर सकते हैं सम। अब हमारे पास एक बड़ा सा एक राइट एंगल ट्रायंगल है, उसमें पाइथागोरस लगा देते हैं। चलो, सो हम लिखेंगे in, in right angle triangle A B C, ठीक है, बाय पाइथागोरस थ्योरम। तो by Pythagoras theorem I can say A C square is equals to A C square is equals to A B square plus B C square, ठीक है। ए सी मुझे पता नहीं है, लेकिन ए बी मुझे पता है कि ये 12 है, तो 12 का स्क्वायर 144 होता है, डायरेक्ट लिख रहा हूँ, और ये 25 होता है बी सी स्क्वायर, तो ये 25 रह गया, तो ए सी स्क्वायर आ गया दोस्तों 169 और ए सी आ गया दोस्तों 13। तो मुझे दोस्तों ये पता चल गया है कि ये जो पूरी साइड है, कौन सी वाली, ध्यान देना, ये जो पूरी साइड है, ये जो पूरी साइड है ये 13 है, ये सब मुझे पता चल चुका है, ठीक है। अब ये काम की है कि नहीं है वो तो बाद में की बात है, पहले तो चलो एक राइट एंगल ट्रायंगल है, इसके दो साइड पता है, तीसरा निकाल लिया। अब इस राइट एंगल ट्रायंगल में आ जाओ, इस राइट एंगल ट्रायंगल के कितने साइड्स पता है, एक ही पता है ये, बाकी दोनों पता नहीं है, मतलब पाइथागोरस लगा के कोई फायदा नहीं है। चलो ये ट्रायंगल पे आ जाओ, ये ट्रायंगल में कितनी साइड पता है, एक ए बी पता है, ठीक है, ये भी तो एक राइट एंगल ट्रायंगल है ए बी डी, ये एक ए बी पता है और ए डी नहीं पता, नहीं पता, 13 तो ये पूरा है ना ए सी, ए डी नहीं पता और बी डी भी नहीं पता। तो इस यहाँ पे टोटल तीन राइट एंगल ट्रायंगल है, एक बड़ा राइट एंगल ट्रायंगल है, उसमें तो चलो दो पता थी, तो तीसरी साइड पाइथागोरस लगा के निकाल लिया।
ये वाला एंगल, ये वाले ट्रायंगल में भी पाइथागोरस लगाने का मन था लेकिन एक ही साइड था तो नहीं लगेगा, और नीचे वाले ट्रायंगल में भी तीन में से एक ही पता है तो पाइथागोरस लगा के कोई फायदा नहीं है, छोड़ दो। अब हमें इस एंगल का कॉस निकालना है, ये एंगल का कॉस निकालना है, तो मुझे बीडी तो चाहिए ना, बीडी नहीं मिलेगा तो बीडी अपॉन बीसी करूँगा कैसे? तो इसको, इस सम का अप्रोच अलग है, ध्यान देना। आप ये एडजेसेंट साइड नहीं निकाल पा रहे हो, कोई बात नहीं, आपके पास ये एडजेसेंट साइड नहीं है, आपको कॉस निकालना है तो होता है एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनस, हाइपोटेनस आपके पास है, एडजेसेंट आपके पास नहीं है, तो ये तो नहीं हो सकता, कॉस कैसे निकालूं, ठीक है। अब यहाँ पे बहुत ध्यान से छोटी छोटी बात पकड़ना, दो लाइन का लॉजिक है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना। ये देखो एवरीबॉडी पे अटेंशन यहाँ पे। तो चलो, ये जो हमारा ट्राइंगल एबीसी है, मुझे एक बात बताओ, इस पूरा, उस पूरे, अच्छा ये, ये एंगल निकालना ना, इस एंगल को मैं एक्स बोलता हूं, चलो ये एंगल एक्स है, जिसका मुझे कॉस निकालना है उस एंगल को एक्स बोल रहा हूं, ओके, ये एंगल एक्स है। बताओ ये रेड कलर का राइट एंगल ट्रायंगल, ये रेड कलर का राइट एंगल ट्रायंगल, उसमें ये 90 है, ये एक्स है, तो बताओ ये वाली एंगल कितनी होगी? बताओ। तीनों एंगल्स मिला के 180 होता है, तीनों एंगल्स मिला के 180 होता है, उसमें से एंगल डी जो है वो 90 अकेला है, तो बाकी इसके और इसके लिए 90 बच गया, टोटल मिला के 180 है, उसमें से ये 90 डिग्री है, बाकी बचा 90 डिग्री, तो ये दोनों शेयर करेंगे, उसमें से इस एंगल को मैंने x बोल दिया, तो 90 में से एक एंगल अगर x है तो दूसरी 90 माइनस एक्स होगी, 90 में से x minus करेंगे तो बची हुई एंगल आएगी, ठीक है, क्योंकि ये x है, टोटल 90 है, 90 में से x हटाओ मतलब 90 माइनस एक्स, राइट, तो ये एंगल 90 माइनस एक्स होगी। तो दोस्तों मैं यहाँ पे लिख रहा हूं ये एंगल है 90 माइनस एक्स। कैसे निकाला? छोटे वाले ट्रायंगल में एंगल सम प्रॉपर्टी लगाया। पहले मैंने बोल दिया, देखो पहले मैंने बोल दिया, पहले मैंने बोल दिया let, let angle D B C को एक्स बोल दिया, let angle D B C equals X, ठीक है, और इस ट्रायंगल में एंगल सम प्रॉपर्टी लगा दी, तो इन ट्रायंगल डी बी सी, ये जो ट्रायंगल डी बी सी है उसमें angle D B C plus angle, plus angle ये वाली बी डी सी जो कि 90 है, बी डी सी प्लस ये वाली, इस एंगल का नाम क्या है बी सी डी, या सिर्फ एंगल सी बोलूँगा तो भी चलेगा, ठीक है, सिर्फ एंगल सी बोलूँगा तो भी चल जाएगा, इक्वल्स टू 180, एंगल सम प्रॉपर्टी लगाया, इसको मैंने एक्स कहा है, ये 90 है और एंगल सी कितना है पता नहीं, बट यहाँ से एंगल सी की वैल्यू आ रही है हाँ, 180 में से 90 गया 90 और एक्स भी चला गया उधर, तो 90 माइनस एक्स आया। आपको ये पता चल गया कि ये एंगल 90 माइनस एक्स है। कॉन्ग्रेचुलेशंस। आपने क्या किया, बस ये येलो पार्ट किया, रेड वाले ट्रायंगल में एंगल सम प्रॉपर्टी लगा दिया। अभी क्या करें, अब इससे सर क्या फायदा है, क्या फायदा है, देखो अभी एक बात बताओ, एक बड़ा राइट एंगल ट्रायंगल दिख रहा है, ये छोटे वाले की बात हो गई, अब बड़े वाले की बात करो। बड़ा राइट एंगल ट्रायंगल दिख रहा है, बड़े राइट एंगल ट्रायंगल में बताओ पूरा बी कितना है। बड़े राइट एंगल ट्रायंगल में बी एंगल 90 है, पूरी पूरी बी एंगल 90 है। तो ए और सी कितना बचा, ए और सी के लिए कितना बचा, 90 बचा। उसमें से ये 90 माइनस एक्स है। देखो रेड वाले ट्रायंगल में देखो, रेड वाले ट्रायंगल को देखो, छोटे वाले ट्रायंगल में एक एंगल 90 है, एक एंगल एक्स है, तो एक एंगल 90 माइनस एक्स है। वैसे ही बड़े वाले ट्रायंगल में भी एक एंगल 90 है, एक एंगल 90 माइनस एक्स है, तो ये ए एंगल कितनी होगी, कॉमन सेंस लगाओ ना। ये राइट एंगल ट्रायंगल ऑब्जर्व करो, इसमें एक एंगल एक्स है, x 90 90 minus x, x 90 90 minus x, ये तीन एंगल्स हैं राइट एंगल ट्रायंगल की। ये भी तो एक राइट एंगल ट्रायंगल है, उसमें भी बी वाली 90 है, सी वाली 90 माइनस एक्स है, तो ए वाली एक्स होगी ना, तो ये एंगल एक्स हो गई। तो आपको पता चल गया कि ये एंगल एक्स है, ये एंगल एक्स है। अरे बात समझ में, ये एंगल एक्स है तो, तो क्या, अरे हम लोगों को निकालना था कॉस एंगल डीबीसी, और डीबीसी और एंगल ए सेम है, तो कॉस एंगल डीबीसी नहीं निकाल पा रहे तो कॉस एंगल ए निकाल लेते हैं, क्योंकि डीबीसी और ए सेम है। एंगल डीबीसी और एंगल ए, एंगल डीबीसी और एंगल ए सेम है, तो सेम है तो कॉस एंग, कॉस ऑफ डीबीसी निकालने से अच्छा जो निक-, नहीं निकल पा रहा है तो कॉस ए निकाल लो। कॉस ए तो बहुत आसान है ना, एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनियस। नहीं समझा, मैं इसका कॉस नहीं निकाल पा रहा था, लेकिन ये तो ए के बराबर है मुझे पता है, तो इसका कॉस निकाल लूँगा, वही आंसर आएगा ना, क्योंकि ये और ये सेम है, तो इसका जो कॉस होगा वो इसका भी कॉस होगा, तो इसका कॉस निकालना थोड़ा डिफिकल्ट है, तो इसका कॉस निकाल लेता हूँ। आई बात समझ में? ठीक है, चलो मैं वापस बताता हूँ ये एक्स आया कैसे। चलो बहुत बढ़िया, अच्छा जा रहे हो, अच्छे से समझ रहे हो, बहुत गुड, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। चलो तो अभी तक हमने क्या किया, अभी तक हमने बड़े ट्रायंगल पे पाइथागोरस लगाया है, ठीक है, बहुत इजी स्टेप था। और छोटे वाले ट्रायंगल में, रेड वाले ट्रायंगल में आपने, रेड वाले ट्रायंगल में हमने एंगल सम प्रॉपर्टी लगा दी, ठीक है, और पता चला एक 90 है, एक एक्स है, तो तीसरा एंगल 90 माइनस एक्स होगा। अभी हम बड़े ट्रायंगल में भी लगा देते हैं। चलो हम बड़े ट्रायंगल में एंगल सम प्रॉपर्टी लगाते हैं, तो मैं लिखूँगा in triangle A B C, ठीक है, angle A plus angle B plus angle C equals to 180। Angle A कितना है पता नहीं, एंगल बी कितना है 90, और एंगल सी कितना है 90 minus x is equals to 180। अब बताओ ये 90 और ये 90 कितना होता है, 180 होता है। तो यहाँ पे है 180 माइनस एक्स इक्वल्स टू 180। ये प्लस 180 उधर जाएगा तो माइनस 180 हो जाएगा, और ये माइनस एक्स उधर जाएगा तो प्लस एक्स हो जाएगा। तो यहाँ से, यहाँ से एंगल ए की वैल्यू एक्स आ गई, आ रही बात समझ में? एंगल डीबीसी भी, भी तो एक्स था, जो एंगल डीबीसी एक्स था वही एंगल ए भी एक्स है, राइट। अब हम इस सम को सॉल्व करते हैं। अब मैं लिखूंगा कि मुझे निकालना है कॉस एंगल डीबीसी, मुझे निकालना है कॉस एंगल डीबीसी, लेकिन, लेकिन दोस्तों cos angle DBC, cos angle DBC is same as cos of angle A, yes और नो? कॉस एंगल डीबीसी जो है वो कॉस एंगल ए के बराबर है, तो मैं ए का कॉस निकाल रहा हूं। ए का कॉस क्या है? Adjacent upon hypotenuse twelve upon thirteen. So पहले पार्ट का आंसर आ गया ट्वेल्व अपॉन थर्टीन। मुझे इसका कॉस निकालने को नहीं आ रहा था, तो ये एंगल किसके इक्वल है वो पता लगाया और उसका कॉस निकाला। Simple approach. इसका नहीं निकल सकता था, कोई बात नहीं, ये किसके इक्वल है? ए के, तो ए का कॉस निकालो, वेरी इजी। वैसे ही नेक्स्ट बताओ, ये वाला कॉट निकालना है, किसका कॉट निकालना है? डी बी ए का। अरे बाप रे, डी बी ए मतलब नीचे वाला, नीचे वाला, ठीक है। मुझे एक बात बताओ दोस्तों, सब लोग ये बात बताओ, ये वाली एंगल, ये जो एंगल है कॉट डीबी है, सॉरी ये डीबी एंगल निकालनी है, ये डीबीए कितना है कोई बता सकता है दोस्तों? बता सकता है डीबीए कितना है? डीबीए कितना है बताओ? पूरा बी कितना है? पूरा बी, पूरा बी जो है, पूरा बी जो है वो 90 है, उसमें से रेड वाला पार्ट एक्स है, तो ग्रीन वाला पार्ट कितना होगा सोचो। पूरा बी तो 90 है, पूरा बी 90 है, उसमें से ये एक्स है, तो ये कितना हुआ? ऑब्वियसली ये हुआ 90 माइनस एक्स। अगर ये 90 माइनस एक्स है तो एंगल सी भी तो 90 माइनस एक्स है, मतलब ये ग्रीन वाली एंगल इस ग्रीन वाली एंगल को इक्वल है। ये भी तो 90 माइनस एक्स थी, हमने अभी अभी निकाला था, एंगल सी 90 माइनस एक्स है, और ये वाली एंगल डीबीए वो भी तो 90 माइनस एक्स है। तो मैं कह सकता हूं एंगल डीबीए और एंगल सी सेम है। तो अब अगर मैं इसका कॉट निकालूं, इसका कॉट होता है दोस्तों, ये राइट एंगल ट्रायंगल है ना, ये हाइपोटेनस है, ये ऑपोजिट है और ये एडजेसेंट है। आपको कॉट निकालना है, कॉट होता है एडजेसेंट अपॉन ऑपोजिट। ना आपको एडजेसेंट पता है ना आपको ऑपोजिट पता है, एडजेसेंट भी नहीं पता है, ऑपोजिट भी नहीं पता है, तो आप कॉट निकाल ही नहीं पाओगे। इस एंगल का कॉट नहीं निकाल सकता। लेकिन ये एंगल किसके इक्वल है? सी के इक्वल है, तो क्यों ना मैं सी का कॉट निकालूं। इसका कॉट और सी का कॉट सेम ही होगा ना, तो इसका कॉट निकालता हूं, वही तो कॉट सी भी होगा। तो मुझे निकालना है कॉट एंगल डीबीए, लेकिन मैं बोलूंगा, मैं बोल दूंगा कि cot angle DBA is same as cot of angle C.
है कि नहीं? I can say that कि it is equal to cot of angle C. Cot DBA जो है वो कॉट एंगल सी के बराबर है, कॉट एंगल सी, ठीक है। अब एंगल सी का कॉट क्या है? देखो सी तो बड़े ट्रायंगल का साइड एंगल है, तो कॉट क्या होता है? एडजेसेंट अपॉन ऑपोजिट, फाइव अपॉन ट्वेल्व, तो आंसर आ गया दोस्तों फाइव अपॉन ट्वेल्व, ये भी आंसर आ गया। I hope समझ में आ गया। इसका कॉस नहीं निकल सकता था, इसका भी कॉट नहीं निकल सकता था, ये एंगल का कॉस नहीं निकाल, ये एंगल का नहीं निकाल सकता था, ये एंगल का भी नहीं निकाल सकता था। रेड वाली एंगल इसके इक्वल आई, आई बात समझ में? तो क्या हुआ, मैं इसका नहीं निकाल सकता हूं, लेकिन ये तो इसके बराबर है ना, ये एंगल तो इसके बराबर है, राइट, ये एंगल इसके बराबर है, तो इसका निकालने से अच्छा इसका निकाल लेता हूं, दोनों सेम ही आएंगे। वैसे ये वाली का नहीं निकाल सकता था, ये वाले का नहीं निकाल सकता था, लेकिन ये किसके इक्वल है? सी के। सी का निकाल सकता हूं। सी का क्यों निकाल सकते हैं? क्योंकि बड़े ट्रायंगल का तीनों साइड पता है, तो ये वाली बड़े ट्रायंगल के ए के इक्वल है और ये वाली बड़े ट्रायंगल के सी के इक्वल है। अगर ये वाली एंगल बड़े ट्रायंगल के ए से इक्वल है तो बहुत खुशी की बात है, बड़े ट्रायंगल में तीनों साइड पता है। और ये वाली एंगल बड़े ट्रायंगल के सी के इक्वल है तो बहुत बढ़िया बात है, हमें सी जो बड़ा ट्रायंगल है उसमें तीनों साइड पता है। आई बात समझ में? Such an easy sum. So आपने इसको एंगल ए लिख दिया और इसको एंगल सी लिखना है। कैसे लिखना है? बस यहां पे सिर्फ इतना लिख देना दोस्तों, यहां पे अगर आपको लिखना है तो ये इतनी चीज लिख देना कि, अ, एंगल बी is 90 degree और एंगल बी जो है it is made up of D B C and D B A. Angle D B C plus angle D B A equals to 90। D B C X है तो डी बी ए कितना है पता नहीं, और डी बी ए की वैल्यू आ गई, डी बी ए की वैल्यू आ गई 90 माइनस एक्स, ठीक है। इसको आप दे दो, इसको आप दोस्तों दे दो, इसको आप इक्वेशन 1 दे दो, ठीक है, इसको इक्वेशन 2 दे दो। आपने इसको डी बी ए को कॉस ए क्यों लिखा, आप लिख देना फ्रॉम टू, टू है, सेकंड में पता चला वो एक्स है। और आपको बोलेगा इसको आपने एंगल सी क्यों लिखा, इसको लिख देना, इसका रीजन लिख देना दोस्तों। क्या लिख दोगे इसका रीजन? फ्रॉम, फ्रॉम, अच्छा इस इक्वेशन का नाम नंबर दे देंगे, इस इक्वेशन का नंबर दे देंगे 3 और हम कहेंगे फ्रॉम 3। आपने इसको एंगल सी क्यों लिखा, हम लिखेंगे फ्रॉम 3। आ रही बात समझ में? बहुत इजी सम था। ऐसा एक और सम है टेस्ट योर सेल्फ में, एक और क्वेश्चन है, देखो करा देता हूं, वो भी करा देता हूं। देखो दोस्तों, आ, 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 कहां पर है, ये रहा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है in the given figure C 90 है और डी मिड पॉइंट है, डी जो है वो मिड पॉइंट है किसका, ए सी का।
डी मिड पॉइंट है ए सी का, और हमें निकालना है, हमें निकालना है एंगल सी ए बी। अच्छा ठीक है, इसको ना, अ, चलो कर लेते हैं। एंगल सी ए बी निकालना है मुझे, टेन सी ए बी निकालना है, टेन, टेन निकालना है सी ए बी, तो वो होता है दिस अपॉन दिस, ठीक है। और क्या निकालना है, tan angle C D B, वो भी होता है दिस अपॉन दिस, तो काम हो जाएगा। अच्छा ये उस तरीके का नहीं है, ये तो थोड़ा आसान सम है, चाहो तो अभी कर लेते हैं। चलो चलो कोई बात नहीं, मुझे निकालना है टेन, मुझे निकालना है tan angle C A B upon tan angle C D B. चलो टेन निकालते हैं। बताओ angle A, C A B मतलब एंगल ए, एंगल ए का टेन क्या होगा, एंगल ए का टेन होगा ऑपोजिट, ऑपोजिट मतलब बी सी अपॉन एडजेसेंट मतलब ए डी, अ, ए सी। तो मैं लिख देता हूं, तो मैं लिखूंगा B C upon A C, so it is B C upon A C upon tan of, tan of क्या निकालना है, C D B, C D B, ठीक है, सी डी बी, इसका टेन निकालना है, इसका टेन। चलो इसका टेन क्या होगा, अगेन ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट मतलब बी सी अपॉन डी सी, है कि नहीं। चलो सॉल्व करते हैं। ऊपर का जो रेशो है वो है बी सी अपॉन ए सी और नीचे वाला जो रेशो है वो डिवाइड में जो है वो है बी सी अपॉन डी सी, ठीक है। तो चलो अपन सिंपल डिवाइड को इनटू में लिखते हैं और ये हो जाएगा D C upon B C, B C B C cancel हो जाएगा, ऊपर आया डी सी, नीचे आया ए सी। अब आपको क्वेश्चन में दिया है कि D is the mid point, अपने को क्वेश्चन में दिया हुआ है कि डी जो है वो मिड पॉइंट है। डी अगर मिड पॉइंट है तो I can say, I can say that D C, D C को I can write, D C जो है वो आधा है, आधा है किसका, ए सी का। डी सी जो है वो हाफ है किसका, ए सी का। तो मैं इस डी सी को, अ, यहाँ पे लिख देता हूँ, इस डी सी को मैं लिखूँगा हाफ ऑफ ए सी और नीचे ए सी पड़ा है, ए सी ए सी कैंसिल, आंसर आ गया हाफ। ठीक है, कितना आसान था। चलो ये वाला भी निकाल लेते हैं, बहुत आसान है ये भी, सिमिलर जैसे यहाँ पे किया था वैसे ही है। चलो सो, अ, इधर ही करते हैं। बताओ tan of angle A B C निकालना, A B C, A B C ये बड़ा एंगल, इसका टेन निकालना है। टेन क्या होगा, ऑपोजिट, ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट। तो ये होगा दोस्तों, ये होगा ए सी, अ, इसको ही लिख रहा हूं ना, तो इसका गो थ्रू यहाँ पे करता हूं, ए सी, ए सी सामने वाला upon B C, upon B C whole upon नीचे वाला D B C, D B C angle दिख रहा है ये वाला, ठीक है। इसका भी टेन बताओ, ये भी तो एक राइट एंगल ट्रायंगल है, इसका भी टेन बताओ, ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट। तो ये होगा डीसी अपॉन बीसी, है कि नहीं? बीसी बीसी दोनों का कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा एसी अपॉन डीसी, ठीक है। अब देखो एसी को देखो, एसी, एसी को लिखेंगे, एसी जो है वो डबल है, एसी जो है वो डबल है किसका, डीसी का। एसी जो है डबल है किसका, डीसी का, क्योंकि डी मिड पॉइंट है। तो यहाँ पे लिखेंगे two DC upon DC, DC DC cancel, answer आ गया टू। इतना आसान सम था, ठीक है, बहुत इजी।